Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो सभी लोगों ने दीपावली का त्यौहार बहुत अच्छे से धूमधाम से मना लिया। अब पढ़ाई की बारी आती है, तो बिल्कुल सीरियस होके अब पढ़ाई में जुट जाएँ। जो भी बच्चे 2nd grade की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए मैं बता दूँ कि अभी आप लोगों का जो महा ऑफर है दीपावली का वो चल रहा है और यह केवल 8 तारीख तक ही चलेगा। तो जहाँ आपको केवल 1399 रुपये में जीके का फर्स्ट paper आपको मिल रहा है, उसके बाद यह 3000 से भी ऊपर का आप लोगों को मिलेगा, तो इसका आपको फायदा उठाना चाहिए। तो किसी भी बच्चे के लिए उसके बाद कम नहीं किया जाएगा। जीके का जो फर्स्ट paper है 2nd grade का वो आपको पूरा मिलेगा, जिसमें क्या-क्या मिलेगा तो मैंने एक वीडियो बनाया है, आप लोग उसको देख सकते हैं। उसमें डिटेल में सब कुछ बताया गया है कि किस तरीके से आप कोर्स जो है वो ले सकते हैं, ठीक है। और जो बच्चे पूछ रहे थे कि मैम यूट्यूब पर नहीं पढ़ाओगे, यूट्यूब पर तो चलेगा, यहाँ पर आपके चैप्टर भी पढ़ाए जाएँगे और क्वेश्चन आंसर सीरीज भी चलेगी। और सभी बच्चे पहले से ही जानते हैं कि यहाँ पर जो क्वेश्चन आंसर सीरीज आपके लिए कराई जाती है तो वो आपके एग्जाम के लिए रामबाण होती है, क्योंकि अभी तक का रिकॉर्ड है कि एक भी सिंगल क्वेश्चन जो है एग्जाम में आपके यहाँ से बाहर नहीं आया है, क्योंकि मैं केवल ऑथेंटिक बुक्स जो होती हैं उन्हीं को फॉलो करती हूँ और उन्हीं के द्वारा जो मेरे नोट्स होंगे आपको हैंड रिटन नोट्स जो कि आपको कोर्स में मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करें चैप्टर 3 कृषि एवं सिंचाई। होली की छुट्टियों में मनोज अपने पापा मम्मी के साथ अपने गांव जा रहा था। रास्ते में चारों तरफ खेतों में फसलें खड़ी थीं। मनोज ने उत्सुकता से पापा से पूछा, यह कौन सी फसल है? पापा ने बताया कि यह तो गेहूं की फसल है। गांव में अधिकांश लोग खेती करते हैं, जिनको किसान कहते हैं या कृषक कहते हैं। किसान फसल बोता है, देखभाल करता है और उसका उत्पादन करता है। खाद्यान्न हमारे भोजन का मुख्य अंग है। कृषि का महत्व, तो कृषि का क्या महत्व होता है? कृषि एक प्राथमिक व्यवसाय है, ठीक है। इंपॉर्टेंट लाइन है कि कृषि क्या है, एक प्राथमिक व्यवसाय है। फसल उगाकर उद्यान एवं अन्य उत्पाद पैदा करना कृषि कहलाता है। देखिए इतनी छोटी सी लाइन है कि कृषि एक प्राथमिक व्यवसाय है, ठीक है। कई बार एग्जाम में इतने हल्के से क्वेश्चन जो है वो पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि आपके REET के एग्जाम में हुआ था, क्योंकि हम टफ क्वेश्चन जो है उनको तो याद करते रहते हैं, लेकिन इतने ईजी चीज नहीं याद करते हैं और ऑप्शन आता है तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो मेरा मानना है कि हर चीज को लेकर चलना है आपको, आसान भी और कठिन भी।
फ़सल उगाकर खाद्यान्न एवं अन्य उत्पाद पैदा करना कृषि कहलाता है। राज्य की लगभग दो तिहाई जनसंख्या का मुख्य व्यवसाय क्या है? कृषि। तो हमारे यहाँ की जो दो तिहाई जनसंख्या है, वह कृषि पर निर्भर करती है। राज्य की अधिकांश जनसंख्या कृषि और कृषि से संबंधित कार्य करके ही अपनी रोजी रोटी कमाती है। कृषि ने उद्योगों को कृषि से उद्योगों को कच्चा माल मिलता है और साथ ही राज्य की आत्मनिर्भरता बढ़ती है। तो कितनी ही इंपॉर्टेंट लाइन कही गई है कि कृषि के द्वारा ही हम अपनी रोजी रोटी कमाते हैं, कृषि के द्वारा ही हम व्यापार भी कर लेते हैं, ठीक है? और जो उद्योग होते हैं बड़े बड़े उनको कच्चा माल कहाँ से मिलता है? कृषि से ही मिलता है। इसीलिए कृषि क्या है? एक प्राथमिक व्यवसाय है। प्रमुख फ़सलें। प्रत्येक फ़सल को एक निश्चित तापमान, पानी की मात्रा, मृदा और जलवायु की आवश्यकता होती है। अतः मौसम के अनुसार अलग अलग फ़सल बोई जाती है। तो हर चीज़ का एक टाइम होता है। तो कौन सी फ़सल कितने टेम्परेचर पर बोई जानी है, कितनी पानी चाहिए उसमें, कौन सी मिट्टी चाहिए, ठीक है, कैसी जलवायु होनी चाहिए, इन सबको ध्यान में रखकर ही फ़सलें बोई जाती हैं। तो मौसम के अकॉर्डिंग फ़सलें कौन कौन सी हैं? रबी की, खरीफ की और जायद की। तो सिक्स क्लास में हम लोगों ने थोड़ा सा पढ़ा था, उससे बढ़कर यहाँ हम पढ़ेंगे। रबी की फ़सल। रबी क्या है? गेहूँ, सरसों, चुकंदर, चना, जौ आदि। तो ये है रबी की फ़सलें। सिक्स क्लास में देखिए सरसों जो है वो खरीफ की फ़सल में दी हुई थी, जो कि मैंने आप लोगों को सही करवा दी थी। ये क्या है? रबी की फ़सल है। और इसका जो बुआई का टाइम है, अक्टूबर और नवंबर होता है और काटने का टाइम होता है मार्च, अप्रैल में। खरीफ की फ़सल देखिए, बाजरा, ग्वार, मक्का, चावल, मूंग, मोठ, तिल, ज्वार, मूंगफली, कपास, गन्ना आदि। और इसे जुलाई में यानी जून जुलाई में बोया जाता है और अक्टूबर नवंबर में काटा जाता है। तो देखिए, अगर आपसे कोई पूछे कि चावल जो है वह क्या है, रबी की फ़सल है या खरीफ की, तो आप क्या उत्तर देंगे कि वह तो खरीफ की फ़सल है। उसके बाद है देखिए तीसरी फ़सल है जायद की फ़सल। फल, खरबूजा, तरबूज, सब्ज़ी, ककड़ी आदि, ये सभी जायद की फ़सलें हैं। इन्हें बोने का टाइम है अप्रैल और इनको काटने का टाइम है जून, ठीक है। जैसे ही ये काट ली जाती हैं उसके बाद खरीफ की फ़सल बोई जाती है, ठीक है। और खरीफ की फ़सल को काटने का टाइम है अक्टूबर नवंबर। रबी की फ़सल देखिए अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और कटाई होती है मार्च अप्रैल में। तो आप यहाँ से याद रखिएगा कि सबसे पहले अगर हम देखते हैं वर्णमाला में तो सबसे पहले ख आता है, उसके बाद आता है र, ठीक है। कभी-कभी एग्जाम में याद नहीं रह पाता है तो मैं आपको छोटी सी चीज बता रही हूँ। सबसे पहले वर्णमाला में ख आता है, उसके बाद आता है र। तो सबसे पहले याद रखना है कि खरीफ की फसल जो है वो कब कट रही है, अक्टूबर नवंबर में। और जैसे ही ये कटती है तो इसके बाद आती है र यानी रबी की फसल और उसकी बुआई होती है अक्टूबर नवंबर में। ठीक है, इस तरीके से आप इन दोनों को याद रखिएगा, रबी और खरीफ की फसल में कंफ्यूज नहीं होना। ये चार्ट आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जिन फसलों के उत्पाद से तेल निकाला जाता है उन्हें कहते हैं तिलहन, जैसे तिल, मूंगफली, सरसों। तो सरसों जो है रबी की फसल भी है और तिलहन है, ठीक है, क्योंकि यहाँ इसमें से तेल निकाला जाता है और मूंगफली इसमें से भी तेल निकलता है और तिल से भी तेल निकलता है, इसीलिए इन्हें क्या कहते हैं? तिलहन कहते हैं। जिन फसल उत्पादों से दालें बनाई जाती हैं उन्हें कहते हैं दलहन। तो तिलहन जिनसे तेल निकलता है और दलहन जिनसे दालें बनती हैं, जैसे मूंग, मोठ और चना। तो काफी इंपॉर्टेंट लाइन है। उपयोग के आधार पर फसलें दो प्रकार की होती हैं। तो अभी हमने क्या देखा था, मौसम के अनुसार तीन तरीके की फसलें होती हैं, रबी, खरीफ और जायद। और उपयोग के आधार पर फसलें होती हैं दो प्रकार की, कौन-कौन सी? खाद्यान्न फसलें और व्यापारिक फसलें। खाद्यान्न जो, जो कि हमें खाने पीने के लिए जो कि खाई जाती हो, ठीक है, वो फसलें, और दूसरी जो कि व्यापार किया जाता हो वो वाली फसलें। तो खाद्यान्न फसलें जिन फसलों के उत्पाद भोजन के लिए उपयोग में लिए जाते हैं वे खाद्यान्न फसलें कहलाती हैं, जैसे गेहूं, जौ, ज्वार, मक्का, चावल, दालें। व्यापारिक फसलें जिन फसलों का उत्पादन केवल व्यवसाय के लिए किया जाता है तो उन्हें व्यापारिक फसलें कहते हैं। जैसे कि कपास जो है वह खाद्यान्न फसल नहीं है तो कैसी है? व्यापारिक फसल है। गन्ना जो है वो व्यापार के लिए यानी चीनी बनती है उससे। तंबाकू जिसका व्यापार ज्यादा होता है। तिलहन व्यापार यानी व्यवसाय ज्यादा होता है, ठीक है। तो खाद्यान्न फसलें और व्यापारिक फसलें ये उपयोग के आधार पर फसलों के प्रकार हैं और मौसम के आधार पर तीन तरीके की फसलें। तो चलिए इस बॉक्स को देख लेते हैं। rajasthan में कई बार वर्षा की कमी से अकाल पड़ जाता है, कभी वर्षा की अधिकता से बाढ़ आ जाती है। इन कारणों से फसलों का उत्पादन कम हो जाता है। अतः खाने की वस्तुओं को जूठा छोड़कर बर्बाद नहीं करना चाहिए। तो छोटे बच्चे हैं सेवंथ क्लास के, तो उनके लिए इस बॉक्स में एक जरूरी बात कही गई है कि rajasthan में यदि आप रहते हैं तो यहाँ बारिश कम होती है, यहाँ पर बाढ़ भी आ जाती है, तो फसलों का उत्पादन कम हो जाता है, ठीक है, इसीलिए हमें खाने को बर्बाद नहीं करना चाहिए। यह है सरसों का खेत। rajasthan में बोई जाने वाली प्रमुख फसल एवं उत्पादक जिले। तो अब हम देखेंगे कि rajasthan में हमारे कौन-कौन सी फसल उगाई जाती है और कौन-कौन से जिलों में। तो याद रखना है कि गेहूं की फसल जो कि रबी की फसल है, यह सर्दियों में अक्टूबर नवंबर में उगाई जाती है। rajasthan के प्रमुख गेहूं उत्पादक जिले श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, कोटा, बारां और भरतपुर इत्यादि हैं।
नेक्स्ट दूसरी फसल है जौ एवं ज्वार। ये शुष्क एवं अर्ध शुष्क जलवायु की फसलें हैं। जौ का उत्पादन जयपुर, श्री गंगानगर, सीकर, अलवर, भीलवाड़ा, अजमेर, झुंझुनू और नागौर इन जिलों में होता है। और ज्वार जो है वह अजमेर, पाली, भीलवाड़ा, भरतपुर और जयपुर में, यानी जो ज्वार है वह श्री गंगानगर में, सीकर में नहीं होता है। इसके अलावा जो है यह अजमेर, पाली, भीलवाड़ा, भरतपुर, जयपुर में होता है। ठीक है, इन चीज को आपको याद रखना है। तो यहाँ पर थोड़ा सा भी परेशान नहीं होना है कि इतने सारे जिले जो हैं वो हम कैसे याद रखेंगे, क्योंकि यहाँ चैप्टर आप पढ़ोगे फिर आप क्वेश्चन आंसर जो है वो करोगे तो वहां आपको ये चीजें याद हो जाएंगी। नेक्स्ट है मक्का। मक्का rajasthan का, विशेषकर मेवाड़ का प्रमुख भोजन है। तो कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि मेवाड़ का जो प्रमुख भोजन है वह कौन सा है। ठीक है, तो या rajasthan में मक्का कहाँ का मुख्य भोजन है, तो कहाँ का है? मेवाड़ का। मक्का से ही पॉपकॉर्न बनता है, कॉर्नफ्लेक्स बनता है इत्यादि खाद्य पदार्थ बनाए जाते हैं। भीलवाड़ा, उदयपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, राजसमंद आदि प्रमुख मक्का उत्पादक जिले हैं। तो हमें पता है मेवाड़ का प्रमुख भोजन मक्का है, तो मेवाड़ के में आने वाले जितने जिले हैं वो सभी यहाँ पर आप लिख दोगे। नेक्स्ट है बाजरा। बाजरा जिसमें नंबर वन है rajasthan. Rajasthan की जलवायु बाजरे के लिए उपयुक्त है। यह कम वर्षा, उच्च तापमान तथा उपजाऊ बालुई मिट्टी में उगाया जाता है। यह rajasthan का प्रमुख खाद्यान्न है। बाजरे के उत्पादन की दृष्टि से rajasthan का भारत में प्रथम स्थान है। ठीक है, तो कई बार हम इस चीज को पढ़ चुके हैं। अलवर, जयपुर, सीकर, नागौर, जोधपुर जिले में बाजरे का उत्पादन किया जाता है। तो यहाँ पर हमें देखिए अलवर, जयपुर, सीकर, नागौर, जोधपुर इन जिलों में बाजरे का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट देखिए चना। चना चना भी क्या है? गेहूं, चना, सरसों ये क्या है? रबी की फसल है। चने का उत्पादन बीकानेर, जैसलमेर, अजमेर, जयपुर, पाली आदि जिलों में होता है। चने के अलावा मूंग, मोठ, उड़द और अरहर ये जो दलहन है ये भी साथ में होती हैं जो राज्य में उत्पादित होते हैं। ठीक है, तो चना जो है याद रखना है रबी की फसल है और इसका उत्पादन जो है वह बीकानेर, जैसलमेर, अजमेर, जयपुर, पाली आदि जिलों में होता है। तो देखिए इन चीजों को आप बार-बार पढ़ेंगे तो ये चीजें जो है वो अपनी सी लगने लगती हैं। आप कोई भी गाना भी सुनते हैं, एक बार सुनते हैं, दो बार सुनते हैं, आपको गाना कैसे याद हो जाता है आप खुद सोचिए। तो गाना जो है वो आपको ऐसे याद हो जाता है जैसे कि आपने ही ये लिखे हों या आपने ही गाए हों। इसी तरीके से यदि आपको कोई भी चीज याद करनी होती है तो उसके लिए सबसे पहले उसे डिटेल में पढ़िए, यानी जैसे हम यहाँ चैप्टर पढ़ रहे हैं। ठीक है, आपको वीडियो में नहीं पढ़ना है तो आप मार्केट से बुक लेकर आइए, उसमें पढ़िए डिटेल में।
तो उसको पढ़ने के बाद जब आप क्वेश्चन आंसर सीरीज करते हैं तो आपको वो चीज़ें ऐसे लगती हैं कि हाँ हमने ये चीज़ पढ़ी थी, ये चीज़ पढ़ी थी, लेकिन जब सेकंड टाइम आप पढ़ते हैं तो वो चीज़ आपको लर्न हो जाती है। तो बिल्कुल भी ऐसे नहीं सोचना है इतना सारा कोर्स है हम लोग कैसे करेंगे। जिन बच्चों के सिलेक्शन होते हैं वो लोग इसी तरीके से तैयारी करते हैं, नोटिफिकेशन आने से पहले ही जुट जाते हैं तैयारी में। नेक्स्ट है सरसों। rajasthan देश का सर्वाधिक सरसों उत्पादन राज्य है। ये रबी की फसल है। सरसों के प्रमुख उत्पादक जिले अलवर, टोंक, भरतपुर, श्री गंगानगर, सवाई माधोपुर, हनुमानगढ़, जयपुर, जोधपुर और बारां है। ठीक है, तो बाजरा के साथ सरसों जो है वह भी rajasthan में नंबर वन पर आता है। ये रबी की फसल है और यह अलवर, टोंक, भरतपुर, श्री गंगानगर, सवाई माधोपुर, हनुमानगढ़, जयपुर, जोधपुर और बारां। उसके बाद देखिए, इन मुख्य फसलों के अलावा rajasthan में चावल, कपास, ईसबगोल, राई, अलसी, गन्ना इत्यादि फसलें भी बोई जाती हैं। rajasthan का बाजरा, ईसबगोल, सरसों, ग्वार, मोठ और जीरे के उत्पादन में देश में प्रथम स्थान है। तो कई बार इस चीज को पूछा गया है और लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। rajasthan का बाजरा, ईसबगोल, सरसों, ग्वार, मोठ और जीरे के उत्पादन में नंबर वन पर आता है rajasthan. ठीक है, बाजरा, ईसबगोल और सरसों, इन तीनों को आपको याद रखना है। rajasthan राज्य के श्री गंगानगर जिले में सूरतगढ़ में एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा कृषि फार्म स्थित है। तो सिक्स क्लास में भी हम लोग ये चीज पढ़ चुके थे इस लाइन को, तो इसको मैं दोबारा से अंडरलाइन कर देती हूँ। नेक्स्ट देखिए, सिंचाई के साधन। फसल के उत्पादन के लिए पानी की आवश्यकता होती है। कम वर्षा वाले क्षेत्रों में शुष्क कृषि एवं अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में आर्द्र कृषि की जाती है। सिंचाई की सहायता से फसलों का उत्पादन सिंचित कृषि कहलाता है। तो सिंचाई की सहायता से जो उत्पादन किया जाता है फसलों का, तो उसे कौन सी कृषि कहते हैं? सिंचित कृषि कहते हैं। विभिन्न क्षेत्रों में भिन्न भिन्न प्रकार की सिंचाई के साधन काम में लिए जाते हैं। राज्य में सिंचाई के मुख्य साधन कुएं, नलकूप, नहरें, तालाब और इत्यादि हैं। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट लाइन एक ये है कि डेफिनेशन जो है वो पूछी जा सकती है कि सिंचित कृषि किसे कहते हैं। तो सिंचाई की सहायता से फसलों का उत्पादन सिंचित कृषि कहलाता है। rajasthan में सिंचाई के साधनों में से सर्वाधिक सिंचाई नलकूप से की जाती है। जयपुर, भरतपुर, अलवर, दौसा, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, अजमेर आदि जिलों में इन साधनों से सिंचाई की जाती है। तो थोड़ा सा याद रखना है कि सबसे ज्यादा हमारे rajasthan में सिंचाई किससे करते हैं? नलकूप से करते हैं। इसके अलावा भी करते हैं, देखिए कुओं से, तालाब से, नहरों से, लेकिन सब, सबसे ज्यादा जो है वो है किससे हो रही है सिंचाई? नलकूपों से।
Rajasthan में इंदिरा गांधी नहर से श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, जैसलमेर जिलों में नहरी सिंचाई की जाती है। उसके बाद देखिए Rajasthan में सकल सिंचित क्षेत्र का सिंचाई के साधनों के अनुसार वर्गीकरण। तो यहाँ हमने जाना कि सिंचाई के साधन जो हैं वो नलकूप है, नहरें हैं, कुएँ हैं, तालाब हैं। सबसे ज्यादा Rajasthan में नलकूपों द्वारा सिंचाई होती है। तो ये जो आपको दिखाई दे रहा है ब्लू भाग, 44% सिंचाई नलकूपों द्वारा होती है। एग्जाम में ये पूछे जाते हैं कि नलकूपों द्वारा सिंचाई जो है Rajasthan में कितनी होती है, 44%। और इसके बाद 30% नहरों द्वारा होती है, कुओं द्वारा सिंचाई 23% होती है, तालाबों द्वारा 2% और अन्य साधन जो हैं वो 1%। भूजल के अत्यधिक उपयोग से, यानी ज्यादा उपयोग में लिया जाता है जब भूजल को, तो भूमिगत जल का स्तर कैसा हो जाता है, नीचे हो जाता है। वर्षा जल के संरक्षण एवं प्राकृतिक जल स्रोत के पुनरुद्धार की आवश्यकता है। कुएँ एवं नलकूपों से की जाने वाली सिंचाई अगर फव्वारा के माध्यम से या बूंद बूंद सिंचाई पद्धति से की जाए तो जल की बचत होती है। तो यहाँ पर ये लाइन इंपॉर्टेंट कौन सी है कि एक तो फव्वारा के माध्यम से और एक बूंद बूंद सिंचाई पद्धति, इन दोनों के माध्यम से जल को हम बचा सकते हैं। धोरे एवं नहरें अगर पक्की बना ली जाएँ तो उनसे भी जल की बचत होती है। तो देखिए जो सिंचाई हम कुओं और नलकूपों से कर रहे हैं, अगर वो फव्वारा पद्धति के द्वारा या बूंद बूंद सिंचाई पद्धति के द्वारा की जाए तो जल की क्या हो सकती है, बचत हो सकती है। धोरे और नहरें अगर पक्की बना ली जाएँ तो उनसे भी जल की बचत हो जाती है। तो चैप्टर आपका complete होता है। तो देखिए यहाँ यह भी जाने, इसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। वाटरमैन जल पुरुष के नाम से प्रसिद्ध राजेंद्र सिंह, ठीक है, याद रखना है वाटरमैन कौन है, जल पुरुष कौन है, राजेंद्र सिंह। भारत के प्रसिद्ध पर्यावरण कार्यकर्ता हैं, वे जल संरक्षण के क्षेत्र में कार्य करने के लिए प्रसिद्ध हैं। उन्होंने नौकरी छोड़कर और घर का सामान बेचकर Rajasthan जैसे राज्य को जल संकट से उबारने के लिए काम किया। उन्हें रमन मैग्सेसे पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। ठीक है, तो ऐसा नहीं सोचना है कि इस बॉक्स में जो है लाइन दी हुई है ये आपके एग्जाम में नहीं पूछी जा सकती है, बिल्कुल पूछी जा सकती है। पूछा जाएगा कि पर्यावरण कार्यकर्ता जिन्हें वाटरमैन कहते हैं, जल पुरुष कहते हैं, वो कौन है, तो राजेंद्र प्रसाद हैं। उन्हें कौन सा पुरस्कार से सम्मानित किया गया, रमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
शब्दावली। तो कृषि का अर्थ है फसल उगाकर खाद्यान्न एवं अन्य उत्पाद पैदा करना कृषि कहलाता है। रबी अक्टूबर नवंबर में बोई जाकर मार्च अप्रैल में काटी जाने वाली फसल है और खरीफ जुलाई में बोई जाकर अक्टूबर नवंबर में काटी जाने वाली फसल है। तो मैंने आपको बताया था याद करने का तरीका, पहले आप खरीफ की फसल याद करिएगा, उसके बाद रबी की, क्योंकि पहले ख आता है वर्णमाला में और उसके बाद र आता है। तो इस तरीके से ये लाइन आपको याद भी रहेंगी दोनों। चलिए, जैसा कि हम करते हैं, अब हम करेंगे अभ्यास प्रश्न, जिससे हमें ये पता लगेगा कि चैप्टर को हमने कितने अच्छे से पढ़ा। चैप्टर पढ़ने से भी बहुत सारी चीजें हमें उसी वक्त याद हो जाती हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के सही उत्तर के विकल्प को कोष्टक में लिखिए। रबी की फसलों के समूह की पहचान कीजिए। ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। रबी की फसलों के कौन सा समूह बन रहा है? देखिए, बाजरा, बाजरा तो नहीं है, खरीफ का है तो ये तो नहीं हो सकता। मक्का, मक्का भी नहीं हो सकता। मूंगफली, तिल, कपास, ठीक है, यहाँ भी नहीं है। तो आंसर आपका क्या होगा? गेहूं, चना, सरसों, ये रबी की फसल है। अगला है, जल संरक्षण हेतु सिंचाई की उत्तम विधि कौन सी है? तो देखिए, हमने बिल्कुल चैप्टर के एंड में जो पैराग्राफ पढ़ा था वहां से ये क्वेश्चन है। जल संरक्षण हेतु सिंचाई की उत्तम विधि नहरों द्वारा है, खुले धोरों द्वारा है, तालाबों द्वारा या बूंद बूंद सिंचाई या फव्वारे द्वारा। तो हमने देखा था कि तालाबों या नहरों की बजाय यदि हम बूंद बूंद सिंचाई या फव्वारा पद्धति अपनाएंगे तो जल जो है वो कम खर्च होगा। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। Rajasthan में एक, दो, तीन फसलें होती हैं, तो यहाँ तीन यानी कि मौसमी फसलें पूछा जा रहा है, तो यहाँ Rajasthan में रबी, खरीफ और जायद फसलें होती हैं। एशिया का सबसे बड़ा कृषि फॉर्म Rajasthan के डैश में स्थित है। अब इसका आंसर जो है वो आपको कमेंट बॉक्स में देना है। जो हमने एक बॉक्स में पढ़ा था, एशिया का सबसे बड़ा कृषि फॉर्म Rajasthan के कहाँ पर है, तो ये आपको देना है आंसर। तो ये आपका एक समझिए एक आपका होमवर्क ही है। तो जो बच्चे बार बार बोल रहे थे कि मैम यूट्यूब चैनल पर आप क्वेश्चन आंसर सीरीज नहीं कराओगे, देखिए यहाँ पर जैसे हम पहले करते आ रहे हैं, चैप्टर भी पढ़ेंगे, क्वेश्चन आंसर भी करेंगे, तो बिल्कुल भी आप परेशान ना होइए। मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.